नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Panyal Study और आज हम डिस्कस करने वाले एक एडवर्टाइजमेंट जो निकाली गई है Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur के द्वारा। तो मॉर्निंग मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने एक न्यूज़पेपर कटिंग आपके साथ शेयर करी थी, तो उस टाइम ऑफिशियल वेबसाइट पे उसके बारे में कोई भी जानकारी नहीं थी, लेकिन अब ऑफिशियल साइट पे आ चुका है। तो जो ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट है उसमें आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूँ। तो ये है advertisement number thirty six three twenty twenty. तो अप्लाई करने की जो इसकी डेट है वो है 26 सितंबर 2020 से। यहाँ से आप स्टार्ट कर सकते हो, ऑनलाइन ही अप्लाई करेंगे और लास्ट डेट इसकी है 25 अक्टूबर 2020, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं जो भी आपके पास असेंशियल क्वालिफिकेशन होती है या फिर कोई भी एक्सपीरियंस मांगा गया होता है वो आपका कंप्लीट होना चाहिए जो लास्ट डेट होती है अप्लाई करने की, यानी कि 25 अक्टूबर 2020 से पहले पहले, ठीक है। और उसके बाद बात करें इसमें जो एज है वो आपकी काउंट होगी 18 से लेकर 45 तक इसमें एज रहती है और ये काउंट होगी 1 जनवरी 2020 से पहले तक। उससे पहले आप कंप्लीट होना चाहिए, 18 के या 45 से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। उसके बाद जो एज रिलैक्सेशन है 5 साल की वो दी जाती है आपकी जो भी रिजर्व कैटेगरी है उनके लिए, ठीक है। उसके बाद जो इम्पोर्टेंट चीज़ इसमें है वो है अदर स्टेट कैंडिडेट के लिए। तो अदर स्टेट कैंडिडेट इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हैं, तो इसमें वही कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने टेंथ और प्लस टू, टेंथ भी और प्लस टू भी हिमाचल के किसी भी इंस्टीट्यूट से की हो। बाकी ये जो कंडीशन है ये किसी भी बोनाफाइड कैंडिडेट के लिए अप्लाई नहीं होती है। मान लेते कोई कैंडिडेट हिमाचल का है लेकिन उसने बाहर से टेंथ और प्लस टू की है किसी भी स्टेट से, तो उसके लिए कंडीशन अप्लाई नहीं है, लेकिन जो अदर स्टेट कैंडिडेट है उनके लिए ये कंडीशन अप्लाई की गई है। उसके बाद बात करते हैं पोस्टों की। तो आपके पास पोस्टें कौन कौन सी हैं। पहले आपके पास है जूनियर ऑफिस असिस्टेंट IT की, एक आपके पास है रेगुलर बेसिस पे पोस्ट और एक है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे। जो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे है उसमें आपके पास अलग अलग डिपार्टमेंट है जिसमें से वैकेंसी मांगी गई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे, और डिपार्टमेंट आपके पास बहुत सारे हैं जैसे fisheries, horticulture, election, state audit, HPSSC, electrical inspectorate. तो ये देखिए आपके पास काफ़ी सारे यहाँ पे डिपार्टमेंट है जहाँ से जो जुआ की वैकेंसी मांगी गई है। तो ये आप खुद चेक कर सकते हो। तो टोटल आपके पास जो इसमें वैकेंसी है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे टोटल आपके पास जो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे इसमें वैकेंसी है वो है एक हज़ार एक सौ तैंतीस और जो रेगुलर बेसिस पे है ये आपकी एक्साइज और टैक्सेशन में है, इसकी जो टोटल पोस्ट है वो है ट्वेंटी सेवन।
ठीक है, तो ये आपके पास पोस्ट कोड एक ही है, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। बाद में इसकी जो सिलेक्शन होगी वो हमीरपुर बोर्ड के द्वारा ही किया जाएगी, या आपको फिर रिकमेंडेशन इसमें मांगी जाएगी। दूसरे आपके पास जो पोस्ट है वो है स्टेशन फायर ऑफिसर की। टोटल इसमें दो पोस्ट हैं, पोस्ट कोड आप यहाँ पे देख सकते हो, जनरल अनरिजर्व की ये दो पोस्टें हैं। उसके बाद है ट्रैफिक इंस्पेक्टर की, टोटल इसमें छः पोस्टें हैं। डिस्ट्रीब्यूशन आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हो उस कैटेगरी आप यहाँ से चेक कर सकते हो। तो उसके बाद है नेक्स्ट टेक्नीशियन बॉयलर, दो पोस्ट इसकी है। नेक्स्ट है स्टैटिस्टिकल असिस्टेंट की, टोटल इसकी सत्रह पोस्टें हैं, बाकी डिस्ट्रीब्यूशन आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। देखिए यहाँ पे आप चीज़ चेक करोगे, जो बीपीएल कैटेगरी है, जनरल में बीपीएल कैटेगरी है, तो उसके लिए अलग से वैकेंसी नहीं आती, वो कंबाइन होती है आपकी ई डब्ल्यू एस में। तो जो जो भी कैंडिडेट बीपीएल से बिलोंग करते हैं, जनरल बीपीएल से, तो वो अप्लाई करेंगे अब ई डब्ल्यू एस में, ठीक है। बाकी जो रिजर्व कैटेगरी है उनका बीपीएल अभी भी बरकरार है, लेकिन जनरल का बीपीएल हटा दिया गया है, उसे ऐड कर दिया गया है ई डब्ल्यू एस में। अभी केस चला भी था इसके ऊपर, लेकिन हाई कोर्ट ने इसको खारिज कर दिया। तो हाई कोर्ट में याचिका दायर की गई थी कि उसमें कहा गया था बीपीएल और ईडब्ल्यूएस को अलग अलग रखा जाए, लेकिन हाई कोर्ट ने कहा कि नहीं, ऐसा नहीं होगा, ये एक साथ ही रहेंगे। नेक्स्ट पोस्ट है असिस्टेंट स्टोर कीपर की, टोटल इसमें चालीस पोस्ट है, डिस्ट्रीब्यूशन आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। नेक्स्ट है स्टेनोटाइपिस्ट की, तो इसमें भी आपके पास अलग अलग डिपार्टमेंट है जहाँ से ये वैकेंसी मांगी गई है, टोटल इसकी तेरह पोस्टें हैं। नेक्स्ट आपके पास है होटल इंस्पेक्टर, टोटल इसकी चार पोस्टें हैं। Next junior engineer mechanical, total पंद्रह पोस्ट है, डिस्ट्रीब्यूशन आप यहाँ पे चेक कर सकते हो कैटेगरी वाइज। उसके बाद जेई सिविल की है, टोटल थर्टी नाइन वैकेंसी है, डिस्ट्रीब्यूशन आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। तो उसके बाद नेक्स्ट है असिस्टेंट लाइब्रेरियन, टोटल इसकी तीन पोस्ट हैं। उसके बाद आपके पास है जूनियर इंजीनियर एग्रीकल्चर में टोटल इसकी तीन पोस्टें हैं। उसके बाद है जेई इलेक्ट्रिकल, टोटल इसकी एक सौ छप्पन पोस्टें हैं और बाकी डिस्ट्रीब्यूशन आप यहाँ पे चेक कर सकते हो कैटेगरी वाइज, सब कैटेगरी वाइज कितनी कितनी वैकेंसी है। तो इसमें काफ़ी लोगों को क्वेश्चन रहता है, जो भी आपकी पोस्टें हैं जेई, मैकेनिकल, सिविल, इलेक्ट्रिकल, तो काफ़ी लोगों को ये डाउट रहता है कि इसमें बीटेक अलाउ है या फिर नहीं है। तो सबसे पहले मैं आपको इसी के बारे में बता देता हूँ। तो इसका पोस्ट कोड है आठ सौ उनतीस। तो पोस्ट कोड आठ सौ उनतीस देखिए इसमें लिखा है, क्लियरली मेंशन है कि डिप्लोमा और डिग्री दोनों ही इसमें एलिजिबल है, ठीक है। तो पहले थोड़ा सा एडवर्टाइजमेंट डाउट रहता था, तो उसमें अच्छे से मेंशन नहीं होता था कि डिप्लोमा डिग्री जो डिग्री है वो अलाउ है या फिर नहीं है।
लेकिन अब बोर्ड वालों ने बिल्कुल क्लियर कर दिया है कि डिप्लोमा हो आपके पास या फिर डिग्री हो, आप दोनों ही इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। ये सभी के लिए है। जी सिविल में भी देख सकते हो आप, डिप्लोमा डिग्री लिखा है, जी मैकेनिकल में लिखा है डिप्लोमा और डिग्री। तो अब आपको कोई भी डाउट ऐसा नहीं होना चाहिए कि अगर हमने डिग्री की है, बीटेक की है तो हम अप्लाई कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं। ठीक है, आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हो इस पोस्ट के लिए, कोई भी आपको अब रोक नहीं सकता है। तो उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं जूनियर कैमरामैन, टोटल इसकी जो आपके पास वैकेंसी है वो है आठ। उसके बाद है जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर, इसकी टोटल आपके पास वैकेंसी जो है वो है तीन वैकेंसी। उसके बाद है कुक, कुक की आपके पास वैकेंसी है एक। उसके बाद नेक्स्ट आपके पास है असिस्टेंट मैनेजर टेक्निकल की टोटल पाँच वैकेंसी है। बाकी डिस्ट्रीब्यूशन आप यहाँ पे चेक कर सकते हो जिस भी आप कैटेगरी से बिलोंग करते हो। नेक्स्ट है सेल्समैन, टोटल इसकी एक पोस्ट है एस सी अनरिजर्व के लिए। नेक्स्ट है वर्कशॉप इंस्ट्रक्टर, टोटल इसकी तीन पोस्ट हैं। उसके बाद है वर्कशॉप इंस्ट्रक्टर फिटिंग में आपके पास दो पोस्टें हैं। उसके बाद सेरिकल्चर इंस्पेक्टर की टोटल छः पोस्टें हैं। उसके बाद जूनियर ड्राफ्टमैन इलेक्ट्रिकल और सिविल, टोटल इसकी जो पोस्टें हैं सिविल के लिए आपकी हैं सात पोस्टें और इलेक्ट्रिकल के लिए टोटल एटी थ्री पोस्टें, टोटल ये होगी नाइन्टी पोस्टें। उसके बाद आपके पास पोस्ट है क्लर्क की, टोटल इसकी तेरह पोस्ट हैं जिसमें डीसी सिरमौर के लिए छः है और डीसी कुल्लू के लिए सात पोस्ट हैं। उसके बाद आपके पास नेक्स्ट है जूनियर ऑफिसर की, टोटल एक पोस्ट है। उसके बाद फिर से जूनियर ऑफिसर की टोटल दो पोस्ट हैं इसमें, ये इन्वायरमेंट में है, ये आईटी में है। नेक्स्ट आपके पास है स्टेनोटाइपिस्ट की टोटल तीन पोस्टें हैं। उसके बाद जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की टोटल आठ पोस्टें हैं। डिस्ट्रीब्यूशन आप यहाँ पे चेक कर सकते हो कैटेगरी वाइज। नेक्स्ट है सीनियर स्किल स्टेनोग्राफर की एक पोस्ट है। जूनियर इंजीनियर सिविल की टोटल ट्वेंटी थ्री पोस्टें हैं। डिस्ट्रीब्यूशन आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। उसके बाद है जेई मैकेनिकल की टोटल पाँच पोस्टें यहाँ पे दी गई है। जेई सिविल की टोटल यहाँ पे आपके पास पोस्टें हैं एक, ठीक है। उसके बाद है कंप्यूटर ऑपरेटर, इसमें टोटल पाँच पोस्टें हैं। डिस्ट्रीब्यूशन आप यहाँ पे साथ साथ में चेक करा कीजिए। उसके बाद जेई इलेक्ट्रिकल की टोटल पाँच पोस्टें हैं। उसके बाद लेबोरेटरी असिस्टेंट की टोटल दो पोस्टें हैं। लेबोरेटरी असिस्टेंट वॉइस एनालिसिस, पहले था आपका डीएनए में, उसके बाद है वॉइस एनालिसिस में एक पोस्ट है। उसके बाद है फॉरेंसिक सर्विसेज में आपकी एक पोस्ट है। साइंटिफिक असिस्टेंट में आपकी टोटल यहाँ पे पोस्टें हैं दो। उसके बाद होम गार्ड गार्ड्समैन की पोस्ट है तीन। उसके बाद आपके पास लेबोरेटरी असिस्टेंट फॉरेंसिक में एक पोस्ट है। उसके बाद आपकी नेक्स्ट जो है साइंटिफिक असिस्टेंट वॉइस एनालिसिस में आपके पास एक पोस्ट है। उसके बाद है कंपनी कमांडर, इसकी आपके पास टोटल तीन पोस्टें हैं।
उसके बाद है रिस्टोरर, इसकी आपके पास एक पोस्ट है जो है एस सी अनरिजर्व के लिए। बाकी जो असेंशियल क्वालिफिकेशन है जो आपके पास होनी ही होनी चाहिए तभी आप इन पोस्टों के लिए अप्लाई कर सकते हो, वो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। आ, पहले बात करें जोआ की, तो इसके लिए आपके पास यही शुड है प्लस टू एग्जामिनेशन। तो सिंपल अगर, अगर आपके पास प्लस टू है तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। या फिर आपने मैट्रिक की हो, मैट्रिक के बाद कोई डिप्लोमा किया हो तो भी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। इसमें कोई स्पेशल कोई भी नहीं मांगा गया है। उसके बाद कंप्यूटर स्पीड, जो टाइपिंग स्पीड जो मांगी ही जाती है वो यहाँ पे मेंशन की गई है। उसके बाद आपके पास जो मिनिमम एसेंशियल क्वालिफिकेशन है बाकी पोस्टों के लिए आप यहाँ पे खुद चेक कर सकते हो, क्योंकि मैं बताने लगा तो काफ़ी लंबा हो जाएगा, पोस्टें काफ़ी ज़्यादा हैं। तो जिस भी पर्टिकुलर पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो उसके लिए आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। मैं आपको सिंपली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस जो एडवर्टाइजमेंट है उसका PDF लिंक दे दूंगा, वहाँ से इसे डाउनलोड कीजिए और जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो उस पोस्ट को यहाँ पे चेक कर सकते हो। बाकी हाँ, मेनली जो डाउट रहता है वो रहता है जूनियर इंजीनियर के लिए, जो मैंने आपको बता दिया, बीटेक वाले अप्लाई कर सकते हैं इसके लिए। उसके बाद नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट चीज़ इसमें बताने वाली है वो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। उसके बाद बात करते हैं मोड ऑफ सिलेक्शन की। तो मोड ऑफ सिलेक्शन आपके पास पहले होता है रिटन टेस्ट, उसके बाद होती है डॉक्यूमेंटेशन। रिटन टेस्ट आपका होता है टोटल 85 मार्क्स का, जिसमें 170 क्वेश्चन पूछे जाते हैं और हर एक जो क्वेश्चन रहता है वो रहता है हाफ मार्क्स का, ठीक है। 170 में भी आपके पास यहाँ पे सिलेबस दिया गया है अलग अलग जो पोस्ट कोड है उनके लिए। मैक्सिमम आपके पास क्या होता है 120 जो क्वेश्चन है वो आपकी फील्ड रिलेटेड रहते हैं, बाकी जो 50 क्वेश्चन होते हैं वो रहते हैं जीके के। तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो, उन पोस्टों के लिए यहाँ पे सिलेबस दिया गया है कि आपको क्या क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, ठीक है, वो भी यहाँ पे मेंशन है। तो पोस्ट कोड इसमें बहुत ज़्यादा है, तो सिलेबस आप खुद चेक करें जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं। लेकिन मैं बताऊंगा तो ये बहुत ही लंबी वीडियो बन जाएगी, तो इसलिए मैं इस चीज़ को यहाँ पे स्किप कर रहा हूँ। उसके बाद इवेल्युएशन की बात करें तो 15 मार्क्स की इवेल्युएशन होती है। इसके लिए मैंने अलग से वीडियो भी बनाई है कि क्लास थ्री पोस्ट है, क्लास फोर पोस्ट है, उसके लिए इवेल्युएशन प्रोसेस क्या रहती है, आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हो। तो उसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आपके पास वो है फ़ीस। तो फ़ीस की बात करें जनरल ईडब्ल्यूएस और एक्स सर्विसमैन जो जिन्होंने अपनी जो कंप्लीट जो सर्विस है वो कंप्लीट नहीं की है तो उनके लिए है तीन सौ साठ रुपये। उसके बाद general I R D P physically handicapped के लिए, वार्ड ऑफ फ्रीडम फाइटर के लिए, वार्ड ऑफ एक्स सर्विसमैन के लिए एक सौ बीस रुपये है। Reserve category S C S T O B C के लिए एक सौ बीस रुपये और फीमेल कैंडिडेट एक्स सर्विसमैन और एच पी जिन्होंने कंप्लीट की अपनी सर्विस, तो उनके लिए कोई भी फीस नहीं है इसमें। बाकी मोड ऑफ पेमेंट इसमें ऑनलाइन ही है, ठीक है। लास्ट डेट वो मैंने आपको सब कुछ बता दिया। तो बाकी इसमें ज़्यादा कुछ खास नहीं है, जो जो मेन मेन इसमें टॉपिक्स थे जो आपको बताने चाहिए थे वो मैंने आपको बता दिए। बाकी आप इस PDF को डाउनलोड कीजिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स से, आप खुद चेक कीजिए जिस भी आप पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो, ठीक है। तो सभी सभी पोस्ट के लिए अप्लाई नहीं करेंगे, कुछ पर्टिकुलर पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे आप, तो आप उस पर्टिकुलर पोस्ट को देखिए क्या उसके लिए असेंशियल क्वालिफिकेशन है, क्या सिलेबस है, ठीक है। यही चीज़ आपको चेक करनी है। सो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.